हालो गाइज आपका सौगय है मेरे चैनल आरव अकॉस्टिक में मेरा नाम है आरव और आज यह आपको बताऊंगा कि हम आइसो फाइल कैसे क्रीट करते हैं सीडियो और डिवीडी से तो चलिए शुरू करते हैं इसका नाम है आइम जी वन और मैंने इससे पहले कैसे हम फाइल से इसफाइल करते हैं मैंने पहले वीडियो बना चुका हूं अब को नीचे डिस्ट्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा अब क्लिक करके इसे देख सकते हैं चलिए आज का टॉपिक है कि हम सीडि में से सीडि से आइस फाइल कैसे करें यहां पर सेंपली अपलिका हुआ क्रीट इन फाइल फ्रॉम सीडि सिंपली आप इस पे क्लिक करेंगे यह देखे मेरा सोर्स दिखा रहा है मैंने अल्रडी इस पे इसे देखें विंडोज का इतनी वी यह पूट फाइल रिखा रहे हैं ठीक है आपको सीडि सिंपली ऐसे लगाना है इसमें आप विंडोज की सीडि डालना है और सेंपली यहां पर आना है वापस और यहां आप साबसे पूशेगा देस्नेशन के बारे में आप कहीं भी डे आप सिंपली यहां पर इसका नाम भी चीन कर सकते हैं इसका विंडोज रखना चाहता हूं तो मैं यहां टाइप करके शेप कर दूंगो और इसके बाद यहां पर क्लिक करें तो क्लिक करने से पहले आपको बता दूँ कि इस सौफ्वियर का रेडी होना प्लिए आप यहां अब देखिंग रेडी का ओप्शन तभी आप आप यहां पर क्लिक करें तो ऐसे कुछ हो गा नहीं वो अर्र बता देगा तो फश्ली यह रेडी होना चाहिए तब आप उपके क्लिक करें तो कि चलिए क्लिक करते हैं यह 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 पापरेशन स्टार्ट कर दिया है रेटिंग चेक कर रहा है यह बर्फिंग में स्टार्ट हुआ है और यह देखिए आप इंफोर्मेशन बताया है कि कहां कितने सेक्टर टाइम और इजक्टरेप आप जो भी कर सकते हैं कि इसको होने के बाद ही आपके यह बंद हो जाए यहां पर भी आप्शन दिया गया है और सेट ड और यहां पर है कि यह कितना टाइम लेगा तो चलिए वेट करते हैं थोड़े तो मैं वीडियो को पॉस करता हूँ 90% तक इसके बाद आगे हम प्ले करेंगे आपके यह देखिए 98 पे आगे है जैसे यह कंप्लीट होगा वैसे एक मैसेज आगा कि आपरेशन इसक्सक्राइब करते हैं यह तो यह देखिए आपका आपरेशन सब्सक्राइब कंप्लीट हो गया है यह देखिए आपका ISOFile desktop पे आचुका है 3.29GB का यह फाइल है यह एक्सक्सटाइब के अप्लीट हो चुका है तो थांक्यू वर वाचिंग अध्लीट सब्सक्राइब के लिए उसक्राइब कंप्लीट होगा है झाल झाल